जीवन की आपाधापी में जब उम्र निकल जाती है तो याद आता है कि हाँ, तूफान तो आया था, पर हमने रास्ता ही बदल दिया। हम अपनी समझदारी पर कुछ मुस्कुरा दिए, चलो बच गए। पर आज उन बहादुर योद्धाओं के नामों की फहरिस्त में जो उन तूफानों से भिड़ गए, आज हमारा नाम भी शामिल होता, जैसे कि Ruma Devi. बहुत बहुत स्वागत है आपका ITV Gold studio में। कहाँ से लाती हैं आप इतना साहस? कैसे अपने आप को संभाला, अपने परिवार को संभाला? शुरुआत से बताइए।
कि मैं राजस्थान के बाड़मेर से हूँ और बाड़मेर से 30 किलोमीटर दूर रावतसर गांव में मेरा जन्म हुआ था। और जब मैं चार साल की थी तो मेरी मम्मी की डेथ हो गई थी और पिताजी की दूसरी शादी हो गई। आठवीं में मेरा स्कूल छूट गया। स्कूल छूटने के बाद में वहाँ पे पानी की बहुत कमी थी तो पानी लाने का काम मैं किया करती थी। लेकिन उसके बाद में जब भी मुझे टाइम मिलता तो मैं दादी के साथ में बैठ के कसीदाकारी का काम सीखती थी। जब मैं सत्रह साल की थी तो मेरी शादी हो गई। शादी के बाद भी घर की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी क्योंकि मेरा आठवीं में स्कूल छूट गया था और मेरे हस्बैंड का पाँचवीं में। तो ऐसा हमारे पास में स्थायी कोई रोज़गार नहीं था। जब शादी के डेढ़ साल बाद में मेरा फर्स्ट बेबी हुआ तो उसको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही थी और उसको अच्छे हॉस्पिटल में दिखाना था, लेकिन वो हम नहीं दिखा पाए, उसको नहीं बचा पाए। तो उसी टाइम मुझे लगा कि अब ज़िंदगी में जी के क्या करना है, ऐसे नेगेटिव विचार आने लगा। लेकिन उसी टाइम मैंने सोचा कि मैं ऐसे घुट घुट के तो नहीं जी सकती, लेकिन अगर मैं कुछ काम करूँगी तो मेरा मन भी लगा रहेगा और कुछ मेरे पास में पैसे भी आएंगे। तो ये सोच के मैंने सोचा कि क्यों ना जो दादी के साथ में बैठ के कसीदाकारी के जो काम सीखा था मैं उसी से स्टार्ट करती हूँ। तो गांव की महिलाएं जो मायके जाएगी वो बैग तो लेके जाएगी ही, तो मैं बैग बनाना शुरू करती हूँ। तो सुई धागा लेके मैंने कसीदाकारी का काम शुरू किया, लेकिन स्टिचिंग के लिए मशीन चाहिए थी, वो मशीन मेरे पास थी नहीं, ना मैं ख़रीदने के लिए सक्षम थी। तो एक बार मैं और हिम्मत हार गई कि अब मैं कैसे करूँ। फिर मेरे दिमाग में आया जो परेशानियाँ मुझे हो रही है वो और भी तो बहनों को होती होगी, तो मैंने उनसे जाके बात किया। तो फिर हमने दस महिलाओं ने मिलके एक सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाया और सौ सौ रुपये इकट्ठा करके एक सेकंड हैंड मशीन खरीदी और वहाँ से हमने काम की शुरुआत की थी।
वंडरफुल। आप अपने बचपन के बारे में बताइए, आपकी सहेलियां, आपका परिवार, राजस्थान के गांव का माहौल कैसा होता है, आपकी रुचि रुझान, खेल कूद या छुटपन से ही सुई धागे से खेलने का शौक था आपको?
हमारा पूरा रेगिस्तान एरिया है और इकट्ठे गांव में घर नहीं होते हैं, दूर दूर रेत के टिब्बों के बीच में ढाणियाँ होती है और दो तीन किलोमीटर या पाँच किलोमीटर दूरी पे स्कूल होती है, वहाँ पे हम पैदल जाते हैं। और जब भी हम मैं मेरी सहेलियों के साथ में मैं घर आती तो उनकी मम्मी तो उनके सामने आती, बेटा उन बैग लेती, फिर वो खाना खिलाती। लेकिन मैं जब घर जाती तो हमारा आंगन सूना होता था, हम मुझे कोई पूछने वाला नहीं होता था।
हाँ।
लेकिन वहाँ पे मेरी दादी थी और मेरी ताई थी, तो मुझे उनसे उनका प्यार मिला।
आपकी दादी थी वहाँ पर? हम्म।
और वहाँ पे पानी की बहुत दिक्कत थी, तो पानी लाने में मेरा ज़्यादातर टाइम जाता था।
हम्म।
मेरे पास में एक बैलगाड़ी होती थी, उससे मैं पानी लाती घर में भी और दूसरे लोगों के भी घर में पानी देने का काम करती थी, तो उससे एक दो रुपए मुझे मिल जाते थे।
तो ये आमदनी का एक ज़रिया था कि आप बैलगाड़ी में जाती थी।
जी।
आप कितनी एज की थी तब?
जी। आ, मैं आठवीं में स्कूल छूटने के बाद में लगभग तेरह चौदह साल की थी।
हम्म। तो आपको शौक कैसे थे उस टाइम, मतलब हॉबीज़ का सोचें तो क्या क्या करना पसंद था?
मुझे हमेशा घर के बाहर के काम करना अच्छा लगता था और मेरे ताऊजी जो काम करते थे उनके साथ साथ में मैं मेरा काम करने लगती थी।
हम्म।
ताऊजी बोलते कि आपसे नहीं होगा, लेकिन मेरी रुचि होती थी कि मैं वो काम करूँ जो लड़कियाँ ना कर पाए लेकिन मैं करूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमेशा खेल कूद में और जो हार्ड काम होता था वो मुझे करना अच्छा लगता था।
हम्म। आप बहुत छोटी सी थी जब जीवन में पहाड़ जैसा दुख आया। अंग्रेजी में कहावत है कि every cloud has a silver lining. निराशा में आशा की किरण कैसे खोज लिया आपने?
देखिए, उस टाइम जो हमारी लाइफ स्टाइल है वो हमें तो वो लगता है कि इतना हार्ड नहीं लगा कभी, क्योंकि वैसे ही जीते थे बाकी लोग भी, तो हमें भी वो हँसते खेलते हमने भी वो बचपन जी लिया।
हम्म।
लेकिन जब हमने काम की शुरुआत की तो कुछ जिम्मेदारियाँ हमारे ऊपर आई, तो लगा कि वास्तव में जो हम कर रहे हैं वो कुछ नहीं है, हमें ऐसा काम करना चाहिए। और जब मैंने काम की शुरुआत की, मेरे पास में कुछ इनकम आने लगी, तो मुझे लगा कि मेरी जो गांव की बहनें हैं दूर दराज रूरल एरिया में जो बैठी है, उनके पास में भी तो कोई रोज़गार नहीं है, मैं क्यों ना उनको साथ में लेके काम करूं। तो इसी सोच के साथ में हमने और बहनों को साथ में जोड़ना शुरू किया, क्योंकि एक घर से दूसरे घर पहुंचने में भी बहुत टाइम लगता है।
हम्म।
एक बस में, लोकल बस में बैठ के जाएंगे, वो बहुत गांव से दूर छोड़ेगी, उसके बाद में उनके घर जाना रेत के डिब्बों के बीच से, क्योंकि वहाँ पे लगभग पचास प्लस डिग्री टेम्परेचर रहता है, धूप रहती है, पीने के लिए पानी भी नहीं था। और उनके घर जाके उनसे बात करने की कोशिश करते तो सीधा बात भी नहीं हो पाती। कई सवाल होते थे कि पता नहीं आप कौन हैं, क्या इनको सिखा के जाएंगे, कल ये हमारा कहना मानेंगे या नहीं मानेंगे।
हम्म। हम्म।
तो एक बार वहाँ जाके और हिम्मत हार जाती। लेकिन जब महिलाओं से खुद से बात करते तो देखते कि इनकी इच्छा है ये काम करने की, तो फिर उनके घर वालों को भी समझाते कि इनको कहीं नहीं जाना पड़ेगा, ये घर बैठे काम करेगी, हम इनको काम दे के जाएंगे और लेके जाएंगे, जब भी इनको दिन में दो तीन घंटा टाइम मिलेगा ये काम करेगी।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे करके हमने कुछ बहनों को साथ में जोड़ा और जो दस महिलाओं का सफ़र शुरू हुआ था, आज तीस हज़ार से ज़्यादा बहनें हमारे साथ में जुड़ी हुई है।
वाह, वंडरफुल।
It's a very male dominated society, तो ऐसे में एक लड़की का बाहर जाना घर से और काम की तलाश करना, दूसरी औरतों को जोड़ना, आपके परिवार का कितना सपोर्ट रहा?
देखिए, किसी को भरोसा नहीं था शुरू में कि ये कर पाएंगे, लेकिन घर वालों ने भी मना नहीं किया ज़्यादा, तो हमने और वो काम वैसा किया कि हमें खुद को विश्वास था कि हम कर पाएंगे। बाकी लोगों की बातें हमने नहीं सुनी और हमने हमारे काम पे ही ध्यान दिया, तो सबको बाद में विश्वास होने लगा।
आप, आप थोड़ी रिबेलियस थी कि नहीं मैं तो करके ही रहूँगी, अब गुस्सा था, अग्रेशन थी।
बिल्कुल बिल्कुल, मुझे यही लगा कि मैं कुछ तो करूँगी, ऐसे तो नहीं बैठूँगी। तो मैंने जो शुरुआत की थी तो हमेशा मेरे साथ में यही हुआ कि जो परेशानी मुझे हो रही है वो उनको नहीं होनी चाहिए और लेडीज़ है उनको नहीं होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म, वंडरफुल।
जैसे मेरा आठवीं में स्कूल छूट गया था, तो आज भी लड़कियों का स्कूल छूट जाता है, आठवीं या दसवीं से आगे नहीं पढ़ पाती है, चाहे वो आर्थिक रूप कमज़ोर से परिवार से आती है या स्कूल दूर होने के कारण।
हम्म। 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 हम्म।
तो उनके लिए हम स्कॉलरशिप की व्यवस्था करते हैं, जो सालाना पच्चीस हज़ार रुपये एक स्टूडेंट को देते हैं, उससे उनकी आगे की पढ़ाई है वो जारी रह सके।
हम्म। वाह, वेरी नाइस।
तो ऐसे ही जब मैंने मेरे बच्चे को खोया कि मेडिसिन के कारण, लेकिन आज हम गांव-गांव में हमारी हेल्थ वैन जाती है, डॉक्टर्स की टीम जाती है और वहाँ पे हेल्थ चेकअप, आई स्कैनिंग, उनको फ्री ऑफ कॉस्ट चश्मे देना, क्योंकि हाथ का काम है, सुई धागे का काम है, आँखों पे भी लगता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस तरीके से अभी हम काम कर रहे हैं। दो सालों में हमने लगभग बत्तीस हज़ार लोगों की आई स्क्रीनिंग करके उनको फ्री ऑफ कॉस्ट चश्मे दिए हैं और अभी हमारी मोबाइल वैन है वो गांव-गांव जाके कैंप कर रही है।
वाह। हम्म। वेरी नाइस। तो ग्रामीण विकास विभाग का कितना हाथ है इस मेडिकल कैंप में, आपकी वैन्स जो जाती हैं, आपको हेल्प कहाँ कहाँ से आती है?
देखिए, जब हमने काम की शुरुआत की थी, हम दस महिलाएं हो गई थी और दस महिलाओं के लिए हमारे पास में काम नहीं था, क्योंकि इतने बैग बनाते तो वहाँ पे लोकल बिकते नहीं। तो फिर हम इधर-उधर काम की तलाश कर रहे थे।
हम्म।
तो उस टाइम हमें किसी ने बताया कि ग्रामीण विकास इतना संस्थान है जो महिलाओं के लिए काम करती है। तो मैंने जाके वहाँ पे हम दो तीन बहनें इकट्ठे होके वहाँ गए और संस्थापक है विक्रम सिंह जी, उनसे जाके मिले कि हम, हमारा समूह बना हुआ है, हमें काम की ज़रूरत है। तो वो महिलाओं को काम के लिए जोड़ रहे थे, लेकिन महिलाएं आगे नहीं आ रही थी। तो वो एकदम से शौक हो गए कि महिलाएं खुद आके काम के लिए बोल रही है। तो उन्होंने बोला कि पता नहीं आप आज आए हो, कल आओगे नहीं आओगे, उनको भी भरोसा नहीं था।
हम्म।
तो हमने कहा नहीं, हमें तो काम की ज़रूरत है और हम इसीलिए आए हैं।
हम्म।
तो फिर हमें सैम्पलिंग दिया, सैंपल का काम दिया गया, तो सैंपल हम बना के लेके गए तो बहुत अच्छे बने। उसके बाद में जब हमें तीन दिन का ऑर्डर का काम दिया कि ये आप करके लेके आइए। तो पहली बार जब हमारे पास में काम आया था तो हम बहुत खुश हुए थे और जाके काम पे लग गए।
हम्म।
सुबह वापस आए तो उन्होंने बोला कि कल शाम को लेके गए, अभी वापस आ गए, आपसे काम हुआ नहीं। मैंने कहा ऐसा नहीं है, हम काम पूरा करके लेके आए हैं। तो उन्होंने बोला कि ये कैसे पॉसिबल हो सकता है?
अरे वाह।
मैंने कहा खुशी इतनी थी कि हमने पूरी रात बैठ के काम किया।
हम्म।
तो फिर लगा कि वास्तव में ये काम करना चाहते हैं, तो हमने बोला कि हमारे गांव की और भी बहनें हैं, उनको भी हमें काम चाहिए, लेकिन हम क्या करें जिससे हमारे पास में ज़्यादा काम आ सके।
हम्म। हम्म।
तो एक मीटिंग के बाद में ये तय हुआ कि आप एग्जीबिशन करिए जिसमें हैंड टू हैंड आपके प्रोडक्ट सेल हो जाएंगे और आपके पास में पैसे भी आ जाएंगे। तो मैंने कहा एग्जीबिशन होते कहाँ हैं? तो जो मेट्रो सिटीज़ है, दिल्ली, बॉम्बे, वहाँ पे होते हैं।
हम्म।
मैंने कहा बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर तक हम कभी गए नहीं और सीधा दिल्ली बॉम्बे कैसे जाएंगे।
<laughs> हम्म।
लेकिन मन में हमने ठान लिया कि हम जाएंगे।
हम्म।
सबसे पहले तो कि घर वाले भेजेंगे या नहीं भेजेंगे, फिर हम तो सिर्फ मारवाड़ी में बात करते हैं, हिंदी भी नहीं आती है, तो हम कैसे वहाँ पे जाके लोगों से बात करेंगे।
हम्म।
तो ये सारा डर था मन में, लेकिन हमने जैसे तैसे करके प्लानिंग किया और दिल्ली में एक एग्जीबिशन करने का हमें मौका मिला रफ़ी मार्ग पे कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में, और हम ट्रेन के लोकल डब्बे में बैठ के दिल्ली पहुँचे।
हम्म।
वहाँ पे हमने हमारा बूथ लगाया। बहुत घबराहट हो रही थी, लेकिन ज़्यादातर जो कस्टमर है वो हमारी लेडीज़ ही है, तो उन्होंने भी समझ लिया कि ये घबरा रहे हैं, गांव से आए हैं।
हम्म।
तो बड़े अच्छे से बात किया कि बेटा आप ये इतने सुंदर प्रोडक्ट हाथ से बनाए हैं या मशीन से बनाए हैं?
हम्म।
तो हमने कहा नहीं, ये तो हमने पूरा हाथ का काम है।
हम्म। हम्म।
तो तीन दिन का एग्जीबिशन था, उसमें हमारी दस से पंद्रह हज़ार रुपये की सेल हो गई।
हम्म।
लेकिन वहाँ से हमें हिम्मत मिल गई कि अब हम पीछे मुड़ के नहीं देखेंगे, इसमें ही नवाचार करेंगे और नेक्स्ट एग्जीबिशन के लिए हम अच्छी तैयारी करके आएंगे।
वाह। हम्म। हम्म।
तो फिर हम वापस जाके गांव-गांव, घर-घर जाके महिलाओं को काम के प्रति मोटिवेट करना शुरू किया, उनको जोड़ा और नेक्स्ट एग्जीबिशन की हम अच्छी तैयारी करके आए। और फिर हमारी दस से पंद्रह हज़ार रुपये की सेल नहीं हुई थी, पचास हज़ार की भी नहीं हुई थी, पूरी ग्यारह लाख की हम सेल करके आए थे।
वाओ, अमेजिंग, अमेजिंग।
उसके बाद हमने सोचा कि हम अभी जो होम होम फर्निशिंग के आइटम बना रहे हैं, क्यों ना इसमें गारमेंट्स बनाए जाए जिससे और ज़्यादा लोग खरीदेंगे और बहनों को काम मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसी सोच के साथ में हमने अलग अलग जगह से फैब्रिक सोर्स करना शुरू किया, टसर सिल्क, मूंगा मटका, चंदेरी, महेश्वरी, मंगलगिरी।
हम्म।
उस पर फिर एप्लिक कटवर्क का हमारा काम है, तो टसर जब कट होता है तो उसका ताना बाना बिखर जाता है, बहुत मुश्किल उस पर काम होता है।
हम्म।
लेकिन हमारे मास्टर आर्टिजन हैं, उन्होंने एप्लिक का काम भी कर लिया टसर पे।
हम्म।
फिर उसमें हमने कुर्ते, साड़ी, दुपट्टे ये बनाए। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि पहले ज़्यादा एप्लिक में काम होता नहीं था, गारमेंट्स बनते नहीं थे, तो पहने हुए कैसे लगेंगे ज़्यादा लोगों को पता नहीं था। तो मैंने कहा अब क्या करें, तो किसी ने बताया कि आप फैशन शो करिए।
हम्म।
मैंने कहा हम क्यों फैशन शो करें, फैशन शो करना तो हमारा काम नहीं है, क्योंकि हमने सोचा वो छोटे कपड़े पहने ऐसा फैशन शो होता है, हम क्यों करें।
<laughs> हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन फिर किसी ने बताया नहीं आप हेरिटेज फैशन शो कर सकते हैं, जिसमें आप अपने प्रोडक्ट है वो शो कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो फिर लगा कि हाँ हमें करना चाहिए, लेकिन एक आर्टिजनों को फैशन शो का मौका कहाँ मिलेगा।
तो हमने इधर उधर पता किया तो उस टाइम राजस्थान में ही राजस्थान हेरिटेज वीक हो रहा था जयपुर में, वहाँ जाके हमने रिक्वेस्ट किया कि हमें फैशन शो करना है। तो उन्होंने भी यही बोला कि यहाँ पे तो बड़े डिज़ाइनर्स लोग आ रहे हैं, अवार्डी लोग आ रहे हैं, आप आर्टिजन हो, आप कैसे फैशन शो कर पाओगे। लेकिन हमने रिक्वेस्ट किया कि हमें एक बार आप मौका दीजिए, तो वहाँ से मौका मिला। लेकिन वास्तव में हमारे सामने प्रॉब्लम थी कि हम डिज़ाइनरों के साथ में हमारा कलेक्शन कैसा बनाएंगे, क्या कलर थीम लेंगे, क्या कॉस्ट्यूम डिज़ाइन करेंगे। तो फिर हमने सोचा कि हम और बड़े एनजीओ से मदद मांगते हैं। तो एक दो जनों से हमने बात किया तो उन्होंने बोला कि ये डिज़ाइनरों का काम है, आप छोड़ दीजिए, आप जहाँ पे काम करें वही आपके लिए बेटर है। तो फिर लगा कि मदद करने वाला तो कोई नहीं है, लेकिन मैं फैशन शो ज़रूर करूँगी। तो जैसा हमें समझ में आया हमने कलेक्शन बनाया। बहुत डर लग रहा था कि हमारा कलेक्शन कोई पसंद नहीं करेगा, लेकिन जैसे ही हमारे प्रोडक्ट रैंप पे आए तो सारी ऑडियंस और डिज़ाइनर सब खड़े होकर तालियां बजाने लगे और पांच डिज़ाइनर बाड़मेर पहुंचे अपना कलेक्शन बनाने के लिए।
वाओ।
उसके बाद में डिज़ाइनर ऑफ द ईयर का अवार्ड भी मैंने ही जीता था। और ट्राइब्स india की मैं गुडविल एम्बेसडर हूँ, तो हमने अलग अलग स्टेट में फैशन शो ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं हम, क्योंकि ट्राइबल आर्टिजनों के जो प्रोडक्ट है उनको प्रमोट करने के लिए। तो
तो आपके जो आर्टिजन्स थे वो ही मॉडल्स थे?
नहीं, हम क्या करते हैं, मॉडल्स के साथ में आर्टिजनों को रैंप वॉक करवाते हैं, क्योंकि उनको पहचान दिलानी, उनको पहचान मिलनी चाहिए, क्योंकि वास्तव में डिज़ाइनर तो वो लोग हैं जो काम करते हैं, वो डिज़ाइन बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमने मॉडल्स के साथ में जो गांव के आर्टिजन हैं उनको भी रैंप वॉक
करवाया। उन्हें कैसा एक्सपीरियंस हुआ, मतलब कुछ?
नहीं, बहुत अच्छा रहा, क्योंकि उनको उनका भी हाँ confidence बढ़ता है और उनको पता चलता है कि जो हम बना रहे हैं प्रोडक्ट वो कहाँ पे यूज होता है।
मतलब ramp walk, it is very
और फिर उनको ये भी लगता है कि हमें कैसे क्वालिटी मेंटेन रखना है, क्या कलर थीम लेना, उनका दिमाग खुलता है इससे।
Of course. सो नारी शक्ति पुरस्कार, राष्ट्रपति से सम्मान मिलना, दुनिया के कोने कोने में नाम होना, अमिताभ बच्चन के साथ केबीसी के मंच पर आना, आप हार्वर्ड भी गई एज अ गेस्ट स्पीकर, डर, एंग्जाइटी, एक्साइटमेंट कैसा लगता है आपको, और इतने नाम के बावजूद इतनी सादगी कैसे है आप में?
देखिए, सबसे पहले जब हमें कलेक्टर साहब के हाथों से अवार्ड मिला था, हमें बहुत खुशी हुई थी कि सबसे छोटा सुई धागे का काम माने जाने वाले के लिए हमें कोई अवार्ड मिलेगा, ये हमने नहीं सोचा था। लेकिन वहाँ से हमें और नई जिम्मेदारी हमने समझी कि ये हमें, हमारे पास में एक नई जिम्मेदारी है और हौसला भी बढ़ा हमारा। जब राज्यपाल जी के हाथों से मिला तो और ज़्यादा खुशी हुई, और राष्ट्रपति जी के हाथों से अवार्ड मिलना हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है, क्योंकि हम दिल्ली जाते तो राष्ट्रपति भवन दूर से देखते कि वहाँ पे है, लेकिन अंदर जाके सम्मान लेना ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात है। तो वो सम्मान मैं मेरा नहीं मानती, वो मेरी जो तीस हज़ार बहनें काम करने वाली है उनका है, और और भी बहनों को मिलता रहे।
ऑफ कोर्स। आप कितनी ही महिलाओं की प्रेरणा हैं, पर आपकी प्रेरणा कौन है? Who is your role model?
मेरी प्रेरणा मेरे कस्टमर है, जो हमेशा मुझे मोटिवेट करते रहते हैं और बताते रहते हैं कि आप जो प्रोडक्ट है वो इस तरीके से बनाएंगे तो और ज़्यादा अच्छे होंगे। तो जैसे वो बताते हैं हम वैसा करते गए, तो आज जब भी, क्योंकि ज़्यादातर हमारी जो कस्टमर है वो महिलाएं हैं और उनसे ही मुझे हौसला मिलता है।
Hmm. वंडरफुल. आपकी वेबसाइट भी है, उस पर आपके बनाए कपड़े और हैंडीक्राफ्ट्स भी हैं, बेचे भी जाते हैं। तो समय के साथ आप में बिजनेस सेंस या मार्केटिंग सीखना कितना चुनौतीपूर्ण था ये सब?
नहीं, ये तो सारी चीज़ें चुनौती भरा ही था, लेकिन हमने हमेशा ध्यान दिया कि मार्केट में क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है। जब कोविड का टाइम आया तो सारे एग्जीबिशन स्टोर में जाना सामान बंद हो गया था, तो हमने सोचा कि क्यों ना अपन ऑनलाइन करें, जो घर बैठे लोग हैं वो भी ख़रीद पाएँ। तो उसी टाइम हमने हमारा जो वेबसाइट है रूमा देवी डॉट कॉम वो लॉन्च किया और उसके माध्यम से महिलाएं अपना प्रोडक्ट सेल कर रही हैं।
हम्म हम्म। हम्म। सो आज की सदी में गांव की महिलाएं, कितना बदलाव आया है उनकी जागरूकता में? क्या वे अपने मानवीय अधिकारों के बारे में सोचती हैं, पढ़ना लिखना चाहती हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे मुद्दे को कितनी गंभीरता से लेती हैं?
देखिए, जब हम महिलाओं को ट्रेनिंग देते हैं तो ट्रेनिंग में एक जगह पे वो इकट्ठा होती है और इसके लिए अपग्रेडेशन की ट्रेनिंग, फिर डिज़ाइनिंग की ट्रेनिंग, फिर मार्केटिंग की ट्रेनिंग, लेकिन उस टाइम पीरियड में वो काफ़ी सारी चीज़ें सीखती है। वो घर से जल्दी जल्दी काम करके टिफ़िन लेके ट्रेनिंग सेंटर पे आके बैठना और फिर वो थोड़ी बहुत पढ़ाई लिखाई भी सीखती है कि खुद का नाम लिखना सीख जाए। और साथ में उनकी सोच में बदलाव आता है कि मैं नहीं पढ़ पाई लेकिन मैं मेरी बेटी को ज़रूर पढ़ाऊंगी। तो ये सोच में बदलाव आ रहा है तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि महिलाएं खुद अपने हाथ से काम करके अपनी बेटियों को पढ़ा रही है।
हम्म। हम्म हम्म। क्या बदलाव देखना चाहेंगी आप दुनिया में, देश में, महिलाओं में या पूरे समाज में?
मैं यही देखना चाहूँगी कि जो महिलाएं हैं वो अपने पैरों पे खड़ी हो, किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत ना पड़े उनको, और वो अपना काम करके सक्षम बने।
हम्म। अंत में हमारे दर्शकों से कुछ कहना चाहेंगी?
बिल्कुल, मैं एक संदेश हमेशा महिलाओं को देती हूँ और आज भी देना चाहूँगी कि महिला महिला का सम्मान करे, सपोर्ट करे, अपने हक के लिए खुद लड़े। हम सब में कोई ना कोई हुनर ज़रूर है, तो क्यों ना हुनर के जरिए आगे बढ़े, स्वावलंबी बने। अगर खुद पे विश्वास है तो खड़े रहे, अड़े रहे।
खड़े रहें, अड़े रहें। इसके साथ ही हमारा ये कार्यक्रम यहीं समाप्त होता है और हमसे बात करने का बहुत बहुत धन्यवाद।